हेलो बच्चों, मैं अल्पना यादव। आज की कहानी है परमवीर चक्र विजेता कंपनी क्वार्टर मास्टर हवलदार अब्दुल हमीद की कहानी। तो आइए सुनते हैं अब्दुल हमीद की कहानी कि धामपुर उत्तर प्रदेश के गाजीपुर ज़िले का एक छोटा सा गांव है और वहाँ का एक दर्जी की दुकान के बाहर कुछ चहल पहल हो रही थी और एक आदमी बोला आकर के दर्जी की दुकान के पास कि जरा इनकी सिलाई कर दो। तो दर्जी कहता, हाँ भाईजान अब्दुल, ज़रा ठीक से नाप ले लो। तो एक दिन अब्दुल हमीद का एक दोस्त जो सेना में था उससे मिलने के लिए आया। तो अब्दुल हमीद कहते हैं, तुम वर्दी में बहुत अच्छे लगते हो और मैं भी फौज में भर्ती होना चाहता हूँ। और <clears throat> क्यों नहीं होते, तुम एक अच्छे खिलाड़ी हो, ये तो तुम्हारे लिए आसान होगा। तो हमीद जो है मन में सोचते हैं कि मैं कुछ बड़ा करना चाहता हूँ और अपने देश की सेवा करना चाहता हूँ। फौज में भर्ती होने की अनुमति मांगने के लिए युवा जो अब्दुल हमीद थे वो अपने पिताजी के पास गए। अब्बा जान, मैं फौज में भर्ती होना चाहता हूँ। तो उनके पिताजी कहते हैं, क्यों, तुम्हें घर पे रहना, कपड़ों की सिलाई करना और अच्छी रोजी रोटी कमाना चाहिए। तो अब्दुल हमीद की माँ से बात करने के लिए हमीद के पिता घर गए और उसकी माँ से कहते हैं अब्दुल की कि तुम्हारा बेटा तो फौज में भर्ती होना चाहता है। तो अब्दुल की माँ कहती है, हमें उसके लिए एक दुल्हन खोजनी चाहिए और एक बार जहाँ वो बाप बन गया तो फिर वो फौज को भूल जाएगा। तो इसी वजह से कि वो फौज में न जाए अब्दुल हमीद, उन्होंने जल्दी से अब्दुल हमीद की शादी कर दी। और <clears throat> शादी के बाद भी अब्दुल हमीद की कपड़ों की सिलाई या खेतों के काम से वो खुश नहीं थे। तो उसकी बीवी पूछती है एक बार कि आप इतने उदास क्यों रहते हो? तो हमीद कहते हैं, मैं कुछ बड़ा करना चाहता हूँ, देश की सेवा करना चाहता हूँ। तो उनकी वाइफ कहती है, तो क्यों नहीं करते, मैं तो आपकी पत्नी हूँ, मैं हमेशा आपके साथ रहूँगी। तो अब्दुल हमीद जो है हमीद जो है अपनी वाइफ की बातों से प्रेरित होकर के फ़ौज में भर्ती की रैली में पहुँच गए और उसने योग्यता की सारी शर्तें पूरी कर ली। वहाँ के जो <clears throat> थे वो कहते हैं, बहुत अच्छे, तुम्हारा फिटनेस लेवल बहुत अच्छा है। Thank you sir, Abdul Hamid कहते हैं। तो अब्दुल हमीद को फिर सात दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को ग्रेनेडियर्स की चौथी बटालियन में भर्ती कर लिया गया और वह एक समर्पित सिपाही था और फौजी कवायदों और खेलों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता था। वर्ष उन्नीस सौ बासठ में जब चीन ने भारत पर हमला किया तब चार ग्रेनेडियर्स को नेफा, जो अब की अरुणाचल प्रदेश में है, में थंगला रिज पर तैनात कर दिया गया। उसी समय चीनियों ने आक्रमण कर दिया। तो अब इनकी सेना लड़ी, कहते हैं ये चीनियों को मुंह तोड़ जवाब दो। एक के बाद एक चीनी सैनिक टुकड़ियों टुकड़ियां जो है वो भारत की सुरक्षा चौकियों पर हमला कर रही थी।
अब ये लोग भी लड़ रहे थे इधर से अब्दुल हमीद की जो वो वो थी पलटन, कवर के लिए झुक जाओ। दोनों तरफ से जम के गोलीबारी हो रही थी। लड़ाई में अब्दुल हमीद की तरफ के दो सिपाही मारे गए और इससे उनका दिल टूट गया। भारतीय सैनिक तमाम बुरी परिस्थितियों के विरुद्ध बहादुरी से लड़े, बहुत बहादुरी से लड़े वो, लेकिन संख्या बल में अधिक शक्तिशाली चीनी सैनिक उन पर छा गए। भारत चीन युद्ध के बाद अब्दुल हमीद को दूसरे विश्व युद्ध के विलीज जीप पर 106 मिलीमीटर रिकॉइललेस गन चलाना सीखने के लिए कहा गया। सिखाए उन्हें कि किस तरीके से टैंक पर निशाना साधा जाता है, कि दुश्मन के टैंक पर निशाना लगाओ, ठहरो, यह जद में आ जाए तब फायर करो, ठीक है। अब्दुल हमीद कहते हैं यस सर। अब्दुल हमीद ने शानदार प्रदर्शन किया और युवा रंगरूटों को प्रशिक्षित करने के लिए जल्द ही उनकी एक प्रशिक्षक के रूप में तरक्की कर दी गई। अब वो जो रंगरूट नए नए आते थे उनको प्रशिक्षण देते थे। सितंबर 1965 में पाकिस्तान ने भारत के जम्मू और कश्मीर एवं पंजाब में फिर हमला करा और छुट्टी पर गए कंपनी क्वार्टर मास्टर हवलदार C Q M H Abdul Hamid घर में रेडियो सुन रहे थे। तो रेडियो पर सुनते हैं कि पाकिस्तान ने भारत पर चढ़ाई कर दी है और सारी छुट्टी रद्द कर दी गई है, सभी फौजी ड्यूटी पर रिपोर्ट करें। उनकी वाइफ कहती है इधर कि मैंने तो एक बुरा सपना देखा है, मुझे तो बड़ी चिंता हो रही है, अपना ख्याल रखना। तो हमीद कहते हैं मैं एक सैनिक हूँ और तुम एक सैनिक की पत्नी हो, चिंता मत करो। फोर ग्रेनेडियर्स को खेमकरण भिखीविंड एक्सिस की पाकिस्तानी बख्तरबंद आक्रमण से रक्षा का काम सौंपा गया। पाकिस्तान के पास नए पैटर्न टैंक हैं, उनके पास रात में लड़ने के लिए इंफ्रारेड क्षमता है, चौबीसों घंटे सतर्क रहना। यस सर, ऐसा कहा हमीद ने। C Q M H Abdul Hamid को टैंकों का सामना करने वाला थल सेना का सबसे जरूरी हथियार रिकॉइललेस गन को संभालने के लिए कहा गया। फौरन खंदक खोलो, हमारे सुरक्षा ठिकानों को बहुत मजबूत होना चाहिए। कैमोफ्लेज कपड़े से आरसीएल जीप को ढक दो, ऊपर से बचाव का समय नहीं है। रात भर वे गन्ने के खेतों में पाकिस्तान के हमले का इंतजार करते रहे। 8 सितंबर सन 1965 को सुबह लगभग 8:30 से पहले तीन पाकिस्तानी टैंक उन्हें आते हुए दिखाई दिए। अब ठहरो ठहरो, उन्हें और करीब आने दो। अब्दुल हमीद ने कहा कि जब वो बिल्कुल हमारी जद में आ जाए, हमारे करीब आ जाए, तब हम उस पर निशाना लगाएंगे। तो अब्दुल हमीद ने दूरी का निशाना लगाया और जब अगला टैंक महज 30 गज दूर रह गया तो वो बोल पड़े फायर, कि अब फायर करो। 106 मिलीमीटर आरसीएल गन से रॉकेट छूटा और निशाने पर जा लगा। उस नए पाकिस्तानी टैंक में आग लग गई और उस पर सवार सारे सैनिक मारे गए। वो करते भागो भागो। बाकी दो पाकिस्तानी टैंकों पर सवार सैनिक अपने अपने टैंक छोड़कर भाग गए। C Q M H Abdul Hamid बाहर आए और अपने जीप चालक और दोस्त मोहम्मद नसीम को गले लगा लिया। उन्होंने लड़ाई में शुरू में ही जीत का स्वाद चख लिया था। शाबाश अब्दुल, बहुत अच्छे, चौकस रहो और हमला होगा। तो अब्दुल हमीद कहते हैं थैंक यू सर, हम हमले के लिए तैयार हैं।
और दो घंटे के भीतर पाकिस्तान ने फिर से हमला किया। तीन और पाकिस्तानी टैंक आते दिखे। तो अब्दुल हमीद कहते हैं, ठहरो ठहरो, उन्हें और करीब आने दो, और करीब। जब वह बहादुरी के साथ तब तक चुपचाप रुके रहे जब तक टैंक मुश्किल से पचास गज की दूरी पर रह गया और तभी एकाएक चीख पड़े, फायर! अब उसे भागने मत दो। उनकी आरसीएल गन ने अपने निशाने पर गोला दागा और एक और पाकिस्तानी टैंक आग की भेंट चढ़ गया। उसके चालक दल के सभी लोग मारे गए। तेज़ी से स्थान बदलते हुए अब्दुल हमीद ने पहले ही दिन पाकिस्तान के तीसरे टैंक को भी मार गिराया। शाबाश अब्दुल, तुमने तो अकेले दम तीनों टैंकों को ध्वस्त कर डाला है, लाजवाब निशाना है, मुझे तुम पर बहुत नाज है। तो अब्दुल हमीद कहते हैं, थैंक you sir, ये हमारी पूरी टीम का काम है और हम देश के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर देंगे। तो सर कहते हैं, नहीं अब्दुल, तुम देश के लिए जीतोगे, तुम्हें जिंदा रहना है और सिपाहियों की अगली पीढ़ी को तैयार करना है। यस सर, अब्दुल हमीद कहते हैं। पूरी रात C Q M H Abdul Hamid ने अपनी जीप की सीट पर बिता दी और अगले हमले के लिए चौकस हो गए। 9 सितंबर को पाकिस्तानी सेना के एक बख्तरबंद डिवीजन ने तीन बार हमला किया। पाकिस्तानी फौज को पता नहीं था कि बहादुर अब्दुल हमीद और उनकी फोर ग्रेनेडियर्स की टोली लेटे हुए भी उसी का इंतजार कर रहे थे। फायर! अब्दुल हमीद ने फायर का इशारा करा और एक और पाकिस्तानी टैंक आग का शिकार हुआ। चौथे टैंक ने वापस भाग जाने की कोशिश की, पर तेजी से स्थान बदलते हुए अब्दुल हमीद और उनकी जीप के चालक मोहम्मद नसीब जो थे वो टैंक के करीब पहुंच गए। जल्दी दोस्त, उसे भागने मत दो, अब्दुल हमीद बोलते हैं। नहीं भाई, वह भाग नहीं सकता। चौथे टैंक का भी वही हश्र हुआ। बैग टैंक जल उठा और उसके चालक दल के सभी लोग मारे गए। भारतीय शिविर में खुशी की लहर थी कि युद्ध के इतिहास में यह पहला अवसर था जब टैंक रोधी के एक मामूली हथियार जीप पर रखी एक आरसीएल ने पाकिस्तान के इतने अत्याधुनिक टैंकों को ध्वस्त कर डाला था। अब्दुल हमीद की अतुलनीय बहादुरी को देखते हुए उनके लिए परमवीर चक्र की सिफारिश की गई, लेकिन काम अभी पूरा नहीं हुआ था। निहायत हताश पाकिस्तानी सेना ने 10 सितंबर को एक भारी हवाई हमले के साथ एक और हमला कर डाला। पाकिस्तानी सेबर जेटों ने भारतीय ठिकानों पर बमबारी करते हुए भारतीय मोर्चाबंदियों को कमजोर करने की कोशिश की। फिर पाकिस्तानी बम वर्षक फौज ने अपनी तोपों से हमला कर दिया, यह सोचकर कि भारत की मोर्चाबंदियां टूट सकती हैं। पाकिस्तान की बख्तरबंद सेना ने हमला शुरू कर दिया। गोलीबारी के बावजूद अपनी जान को भारी जोखिम में डालते हुए चालक और C Q M H Abdul Hamid Pakistani टैंकों पर झपट पड़े। जल्दी करो, पाकिस्तानी टैंक सड़क के छोर की ओर बढ़ रहे हैं, आओ हम उन्हें रोकते हैं। पाकिस्तानी टैंकों के समीप पहुंचते ही अब्दुल हमीद ने एक बार फिर निशाना साधा, फायर, और एक और पाकिस्तानी टैंक आग की भेंट चढ़ गया।
जल्दी दोस्त, पोजीशन बदलो। चालक मोहम्मद नसीम जीप में घुसा ही था कि एक गोली उसके कंधे में लग गई और वो कहता, आह, मुझे गोली लग गई है। तब तक पाकिस्तानी कमांडर C Q M H Abdul Hamid की जीप को पाकिस्तानी टैंकों के सामने देखकर खतरा भांप चुका था। तो उसने क्या करा, उसने तोप की नाली जीप की ओर घुमा दी। अब्दुल हमीद ने भी टैंक पर निशाना साधा। दोनों ओर से एक साथ गोली चली और दोनों का निशाना बड़ा सटीक था। पाकिस्तानी टैंक ध्वस्त हो गया और C Q M H Abdul Hamid की जीप भी ध्वस्त हो गई। वीर शिरोमणि अब्दुल हमीद ने अपनी जान कुर्बान कर दी, पर पाकिस्तान के आठ टैंकों को अकेले दम पर ध्वस्त कर डाला। उनके साथ ही सैनिक लगातार गोलीबारी करते हुए शेष बचे पाकिस्तानी टैंकों से तब तक लड़ते रहे जब तक कि पाकिस्तानी अपने टैंक छोड़कर भाग नहीं गए। खेमकरण सेक्टर और असल उत्तर की लड़ाई पाकिस्तान की बख्तरबंद सेना के लिए वाटरलू की लड़ाई के समान थी। वे सौ से अधिक टैंकों से हाथ धो बैठे और अपने बेहद प्रसिद्ध एक आर्मर्ड डिवीजन की अपूर्णीय क्षति भी झेली। उसके बाद से उस क्षेत्र को पैटन नगर कहा जाने लगा। युद्ध के इतिहास में थल सेना के किसी एक सिपाही ने इतने टैंक कभी ध्वस्त नहीं करे थे। फोर ग्रेनेडियर्स के C Q M H Abdul Hamid का यह वीरतापूर्ण कारनामा, जिन्होंने देश पर अपनी जान न्यौछावर करने से पहले अपनी 106 रिकॉइललेस गन से आठ पाकिस्तानी टैंकों को ध्वस्त कर दिया और इस साहस भरे काम के लिए उन्हें मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। धन्यवाद।